narnarayan पर्वत श्रृंखला की गोद में। उत्तराखंड के चमोली जिले में अलकनंदा नदी के किनारे पर स्थित आदि तीर्थ badrinath dham यह श्रद्धा और आस्था का अटूट केंद्र है। यह भगवान बद्री नारायण से संबंधित एक बहुत श्रद्धेय धार्मिक स्थल है, जो भगवान badrinath को समर्पित है, जो अन्य कोई और देवता नहीं, भगवान विष्णु ही हैं। badrinath के मंदिर में स्थित मुख्य देवता भगवान badrinath 3.3 फीट की शालिग्राम की शिला प्रतिमा है, जो भगवान विष्णु हैं और जो भगवान की सबसे शुभ स्वयं प्रकट मूर्तियों में से एक है। badrinath dham छोटा चार धाम भी कहलाता है। यह हिंदुओं के चार धामों में से एक है और वैष्णवितियों का सबसे पवित्र मंदिर है। यह वैष्णव के 108 दिव्य देशम में प्रमुख है। badrinath dham समुद्र तल से 3133 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह पवित्र स्थल भगवान विष्णु के चतुर्थ अवतार नर एवं नारायण की तपोभूमि है। badrinath dham दो पर्वतों के बीच बसा है। इन्हें narnarayan पर्वत कहा जाता है। कहा जाता है कि यहाँ भगवान विष्णु के अंश नर और नारायण ने तपस्या की थी। नर अपने अगले जन्म में अर्जुन तो नारायण श्री कृष्ण के रूप में पैदा हुए थे। badrinath dham मंदिर का महत्व अपने पौराणिक वैभव और ऐतिहासिक मूल्यों से जुड़ा हुआ है। badrinath dham के मंदिर के अपनी उम्र का समर्थन करने के लिए कोई ठोस ऐतिहासिक प्रमाण नहीं है, लेकिन badrinath मंदिर का उल्लेख जरूर मिलता है। साथ ही यह हमारे प्राचीन वैदिक शास्त्र के देवता जो इंगित करते हैं कि मंदिर वैदिक काल के दौरान वहां था। तो चलिए जानते हैं क्या कहता है badrinath मंदिर का इतिहास। जब भगवान विष्णु अपनी तपस्या के लिए उचित स्थान देखते देखते नीलकंठ पर्वत और अलकनंदा नदी के किनारे पर पहुंचे तो यह स्थान उनको अपने ध्यान योग के लिए बहुत पसंद आया। पर यह जगह तो पहले से ही शिवभूमि थी। तब भगवान विष्णु ने यहाँ बाल रूप धारण किया और रोने लगे। उनके रुदन को सुनकर स्वयं माता पार्वती और शिवजी उस बालक के सामने उपस्थित हुए और बालक से पूछा कि उसे क्या चाहिए। बालक ने ध्यान योग करने के लिए शिव से यह स्थान मांग लिया। भगवान विष्णु ने शिव पार्वती से रूप बदलकर जो स्थान प्राप्त किया वही पवित्र स्थल आज बद्री विशाल के नाम से प्रसिद्ध है। badrinath dham पर ही माता laxmi ने लिया था बद्री वृक्ष का रूप। मंदिर का इतिहास badrinath dham से संबंधित अनेक पुरानी कथाओं का समर्थन करता है। एक महान कथा भगवान विष्णु के अनुसार इस जगह पर कठोर तपस्या की थी। एक समय भगवान विष्णु तपस्या में लीन थे तो अचानक बहुत हिमपात होने लगा। तपस्यारत श्री हरि बर्फ से पूरी तरह ढकने लगे। उनकी दशा को देखकर माता laxmi ने वहीं एक विशालकाय बेर के वृक्ष का रूप धारण कर लिया और हिमपात को अपने ऊपर सहन करने लगी। माता laxmi भगवान विष्णु को धूप, वर्षा और हिमपात से बचाने के लिए कठोर तपस्या करने लगी।
काफी वर्षों बाद जब भगवान श्री विष्णु ने अपना तप पूर्ण किया तो उन्होंने देखा कि उनकी प्रिय laxmi जी तो पूरी तरह बर्फ से ढकी हुई हैं। तब श्री हरि भगवान विष्णु ने laxmi जी के तप को देखकर कहा, हे देवी, तुमने मेरे बराबर तप किया है, इसलिए आज से इस स्थान पर मुझे तुम्हारे साथ ही पूजा जाएगा और तुमने मेरी रक्षा बद्री वृक्ष के रूप में की है, अतः आज से मुझे बद्री के नाथ यानी badrinath के नाम से जाना जाएगा। इस तरह भगवान विष्णु का नाम badrinath पड़ा। badrinath धाम के बारे में एक और कथा कहती है कि नर और नारायण धर्म के दो पुत्र थे जो अपने आश्रम की स्थापना की कामना करते थे और विशाल हिमालयों के बीच कुछ सौहार्दपूर्ण स्थान पर अपने धार्मिक आधार का विस्तार करना चाहते थे। नर और नारायण वास्तव में दो आधुनिक हिमालय पर्वत श्रृंखलाओं के पौराणिक नाम हैं। कहा जाता है कि जब वे अपने आश्रम के लिए एक उपयुक्त जगह की तलाश कर रहे थे तो उन्होंने पंचबद्री की अन्य चार स्थलों पर ध्यान दिया, अर्थात वृथा बद्री, ध्यान बद्री, योग बद्री और भविष्य बद्री। अंत में अलकनंदा नदी के पीछे गर्म और ठंडा वसंत मिला और इसे बद्री विशाल का नाम दिया गया। इस तरह badrinath धाम अस्तित्व में आया। हमारे कुछ प्राचीन ग्रंथ बताते हैं कि यह मंदिर शुरू में एक बौद्ध मठ था और आदि गुरु शंकराचार्य ने जब आठवीं शताब्दी के आसपास इस जगह का दौरा किया तो एक हिंदू मंदिर में बदल गया था। मंदिर वास्तुकला, उज्जवल रंग सामने से देखने पर बौद्ध मठ के समान है और इस प्रकार उपरोक्त दावों में कुछ सच्चाई हो सकती है। राजा ने मंदिर के आगे बढ़ने से पहले भक्तों द्वारा अनुष्ठान की पूजा का आनंद लिया। ये अनुष्ठान 19वीं सदी तक मौजूद थे और जब गढ़वाल के क्षेत्र का विभाजन हुआ तो badrinath का मंदिर अंग्रेजों के अधिकार क्षेत्र में आया। हालांकि गढ़वाल का शासक अभी भी मंदिर प्रबंधक के समिति के प्रमुख अध्यक्ष व्यक्ति के रूप में कार्य कर रहा है। प्रतिकूल जलवायु और अनियमित परिस्थितियों के कारण मंदिर कई बार क्षतिग्रस्त हुआ, लेकिन मंदिर को कई बार पुनर्निर्मित किया गया। मंदिर का निर्माण व विस्तार सत्रहवीं शताब्दी के दौरान गढ़वाल के राजाओं द्वारा किया गया था, लेकिन 1803 में हिमालय में आए भूकंप के कारण मंदिर बड़े पैमाने पर नष्ट हो गया। बाद में जयपुर के राजा ने इसका पुनर्निर्माण करवाया और प्रथम विश्व युद्ध से पहले ही यह पूरा हो गया। भविष्य में नहीं होंगे badrinath के दर्शन, क्योंकि माना जाता है कि जिस दिन नर और नारायण पर्वत आपस में मिल जाएंगे, badrinath का मार्ग पूरी तरह बंद हो जाएगा। भक्त badrinath के दर्शन नहीं कर पाएंगे। badrinath धाम भगवान विष्णु के 24 अवतारों में पवित्र स्थलों में से एक है। योग ध्यान बद्री, भविष्य बद्री, आदि बद्री, वृद्ध बद्री सहित badrinath मंदिर सहित पंच बद्री मंदिर का हिस्सा है। मान्यता है कि केदारनाथ और badrinath के कपाट जब खुलते हैं, उस समय मंदिर में जलने वाले दीपक के दर्शन का खास महत्व है।
ऐसा माना जाता है कि महीनों तक बंद दरवाजे के अंदर देवता इस दीपक को जलाए रखते हैं। बद्रीनाथ के पुजारी शंकराचार्य के वंशज होते हैं। कहा जाता है कि जब तक यह लोग रावल पद पर रहते हैं, उन्हें ब्रह्मचर्य का पालन करना पड़ता है। इन लोगों के लिए स्त्रियों का स्पर्श वर्जित माना जाता है। केदारनाथ के कपाट खुलने की तिथि केदारनाथ के रावल के निर्देशन में उखीमठ के पंडितों द्वारा तय की जाती है। इसमें सामान्य सुविधाओं के अलावा परंपराओं का ध्यान रखा जाता है। यही कारण है कि कई बार ऐसे मुहूर्त भी आए हैं जिसमें बद्रीनाथ के कपाट केदारनाथ से पहले खोले गए हैं, जबकि आमतौर पर पहले केदारनाथ के कपाट खोले जाते हैं। बद्रीनाथ की यात्रा का मौसम हर साल छह महीने लंबा होता है, जो अप्रैल से शुरू होता है और नवंबर के महीने में समाप्त होता है। बद्रीनाथ को शास्त्रों और पुराणों में दूसरा वैकुंठ कहा जाता है। एक वैकुंठ क्षीर सागर है, जहां भगवान विष्णु निवास करते हैं, और विष्णु का दूसरा निवास स्थान बद्रीनाथ है, जो धरती पर मौजूद है। इस धाम के बारे में कहावत है कि जो जाए बद्री वो ना आए ओदरी, यानी जो व्यक्ति बद्रीनाथ के दर्शन करता है उसे माता के घर में दोबारा नहीं आना पड़ता। प्राणी जन्म और मृत्यु के चक्र से छूट जाता है। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें अवश्य बताएं। साथ ही इस आर्टिकल के बारे में आपकी क्या राय है ये भी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर करें और ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।